परदेश सरकार मुख्यमंतरी आवास योजना के अंतरगत प्रत्यक विक्ति को लाव देकर आशियाना बनवाना चाहती है लेकिन योजना ने उस वक्त दम तोड़ा जब किस्त के आभाव में जीले के गरीब लोग खुले में रहने को मजबूर है गुरुवार को आननगर सहित कई स्थानों के आवास हिद्गरही जीला कलेक्टर कार्याले पहुचे और किस्त नहीं मिलने की शिकायत कर ग्यापन सोपा इस जोरान महिला मज़ूर हिद्गरही ने बताए कि पहली किस्त प्राप्त करने के बाद दो साल बिद गए लेकिन अभी तक दूसरी किस्त प्राप्त नहीं हुई जिससे खुले में रहने को मजबूर है खरगौन से जैंत गुपता की रिपोर्ट किति किस्ता अगेब एक लाके एक प्रुपेर किस्ते साल यह अभी तक नी अभी तक किस्ते न है तो आप केसे रहर हैं कि व्य åtmin कि आपरेंगे क्या सब्सक्राइब लेकरते हैं टॅर इतार है मतोऀ आं तैया नहीं कर द्यायиц अपर आज यह Ö कि प्रदाहन मत्य आवाज योजना की जो है कि 2018 से योजना चल रही है तो इसमें 2018 में जो है कि पेले तो जो चल रही है आगे जो दे रहा है बाकि जो 2018 में 625 सिद्गरायों को जो शुक्रत किये थे लेकिन आज तक जो है उनके एक लाग सांट अजे में किस्पर दनी ही बाकि स नब्माट 10,000 बाकि है आज एक लॉक्डाउन के समस्या होने कारण जो है पाईसा वगला हो है नी कुछ लोगोंने की करजा करके बाजार थे बना लिए कोई किराय के मकान दे रहे है और वारी साल की तुछ काफी दुख्यों और परेसान है पर इनके की तस दो दो साल हो गा सबसे पहले देखने के लिए आप देख रहे हैं हमारा चैनल सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना खुले